आत्म निर्भर भारत अभ्यान में आज देश ने एक और बड़ा कदम उठा निया है स्वामित्व योजना गाउं में रहने वाले हमारे भाईयों भहनों को आत्म निर्भर बनाने में बहुत मदद करने वाली है आज हर्याना, करनाटक, मददप्रदेश, महराष्टर, उत्राखन और उत्तरप्रदेश के हजारों परिवारों को उनके घरों के कानूनी कागत सौंपे गए हैं और अगले 3-4 साल में देश के हर गाउं में हर घर को इस तरह के प्रापर्टी कार देने का प्रयास किया जाएगा और साथियों मुझे बहुत खुशी है कि आज इतना विराण काम एक ऐसे दिन हो रहा है इस देश का बहुत बड़ा महत्वपुन है आज के दिवसका हिंदुस्तान के इतिहास में भी बहुत बड़ा महत्वपुन है और वो है आज देश के दो-दो महान सपुतों की जन्म जेन्ती है एक भारत रतना लोक नायक जैप्रकाष नारायन और दूसरे भारत रतना स्री नानाजी देशमोग इन दोनों महापुरुसों का सिर्फ जन्म दीन ही आज 11 अक्तूबर ऐसा नहीं है एक ही तारिक को एह दे पड़ता इतना ही नहीं है बलकि ये दोनों महापुरुस देश में ब्रस्टाचार के खिलाब देश में इमानदारी के लिए देश में गरीबों का गाउं का कल्यान हो इसके लिए दोनों की सोच एक थी दोनों के आदर्श एक थे दोनों के प्रहास एक थे जैप्रकाज बाबु ने जब संपूर्ण करांति का आवान किया बिहार की धर्ती से जो आवाज उठी जो सपने जैप्रकाज जी ने देखे थे जिस सपनों की ढाल बन करके नाना जी देशमुक ने काम किया जब नाना जी ने गाउं के विकास के लिए अपने कारियों का विस्तार किया तो नाना जी की प्रेरणा जैप्रकाज बाबु रहे अब देखे कितना बड़ा अधूत संयोग है गाउं और गरीब की आवाज को बुलंद करना जैप्रकाज बाबु जैपी और नाना जी के जीवन का साजा संकल्प रहा है और मैंने कहीं पढ़ा था कि जब डॉक्टर अब्दुलकलाम चित्रकुट में नाना जी देश्मुक से मिले तो नाना जी ने उन्हें बताया कि हमारे हाँ आसपास के दरजनों गाउं मुकदमों से पूरी तरह मुक्त है और कोई कौट कचेरी नहीं है कोई किसी के खिलाप कोई F.I.R. नहीं है तो नाना जी कहते थे कि जब गाउं के लोग विवादों में फसे रहेंगे तो न अपना विकास कर पाएंगे और नहीं और समाज में बटवारा ही बटवारा गाउं जगरता ही रहेगा गाउं दो तीन इस्वों में बढ़ हर कोई एक दुसरे पर शक करेगा मुझे विश्वास है कि स्वामित्व योजना भी हमारे गाउं में अनेकों विवादों को समाप्त करने का बहुत बड़ा माध्यम बनेगी